नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। दोस्तों आप देख रहे हैं खंडवा जंक्शन का गुड़ी अकोट की ओर जाने वाला ट्रैक और यह है हमारा खंडवा सनावद की ओर जाने वाला हिस्सा। इस पर वर्तमान में आप देख रहे हैं कि एक मालगाड़ी जो कि ट्रैक को गुड़ी की ओर लेकर गई थी, वह खड़ी हुई है। वर्तमान में क्रॉसिंग या फिर इंजन रिवर्सल की व्यवस्था उस सेक्शन में उपलब्ध नहीं है, तो यह ट्रेन यहाँ से उल्टी दिशा में जाती है और इसी तरह से वापस भी आती है। और उम्मीद जताई जा रही है कि वर्ष के अंत तक गुड़ी तक का जो सेक्शन है वह बनकर तैयार हो जाएगा, तो उसका सीआरएस भी किया जा सकता है। लेकिन विद्युतीकरण का कार्य इस सेक्शन में अभी तक शुरू नहीं किया गया है। केवल यह जो आप पोल्स देख रहे हैं थोड़ी सी आगे तक ही लगाए गए हैं। और उम्मीद कर सकते हैं कि रेलवे यदि विद्युतीकरण का कार्य इसका शुरू कर दे तो जल्द ही इसको भी किया जा सकता है। कुल 55 किलोमीटर लंबाई का यह सेक्शन है। कुछ सवाल हमें दर्शकों के द्वारा प्राप्त होते हैं कि भुसावल एंड और इटारसी एंड से इस ट्रैक को लिंक किया जाएगा अथवा नहीं, तो इस सवाल का जवाब है सनावद से आने वाली लाइन है उसको प्लेटफॉर्म नंबर तीन से लिंक किया जाएगा, जिसको कि आप इस डायग्राम की सहायता से समझ सकते हैं। इसमें आप देख सकते हैं कि ऊपर वाला जो ट्रैक दिखाई दे रहा है वह सनावद की ओर जाने वाला ट्रैक है तथा नीचे का जो ट्रैक दिखाई दे रहा है इंडिकेशन के साथ में इटारसी की ओर जाने वाला डबल लाइन ट्रैक है और जो लाल निशान दिखाई दे रहा है वहाँ पर सनावद के ट्रैक को प्लेटफार्म तीन की ओर आने वाले ट्रैक के साथ में लिंक किया जाएगा, जिससे कि सनावद की ओर से आने वाली गाड़ियां सीधे भुसावल की ओर जा सकती है। यह जो डायग्राम है यह मध्य रेलवे के द्वारा फेज टू के कार्य जो खंडवा जंक्शन पर किए जाने हैं उसमें से लिए गए अंश हैं। ऐसा ही कुछ नज़ारा हमें भुसावल एंड की ओर देखने को मिलता है। जब हम ध्यान से देखते हैं तो ऊपर की ओर जो लाल कलर की लाइन आती हुई दिखाई दे रही है वह अकोला की ओर जाने वाला ट्रैक है, जो कि एक फ्लाईओवर के माध्यम से भुसावल मेन ट्रैक को क्रॉस करता हुआ गुड़ी की ओर जाता है। तो ब्लैक लाइंस दिख रही है, यह भुसावल ट्रैक खंडवा की ओर और भुसावल की ओर जाने वाला ट्रैक है। वहीं जो नीचे की ओर लाल लाइन दिखाई दे रही है, यह लाइन भविष्य में बनाई जानी है, जो कि आमना नदी ब्रिज से आगे की ओर भुसावल ट्रैक में से अतिरिक्त लाइन निकालकर जो अलाइनमेंट अकोला की ओर जाने वाला है उसमें लिंक करने का प्लान बनाया जा रहा है। इस स्थिति में इटारसी की ओर या प्लेटफॉर्म नंबर तीन की ओर से ट्रेन सीधे भुसावल की ओर तो जा सकेगी ही, साथ ही अकोला की ओर जो गेज कन्वर्जन किया जा रहा ट्रैक है गुड़ी वाला, उससे भी जा सकती है। तो यह इस नक्शे के जरिए हम समझ सकते हैं। खंडवा जंक्शन में फेज टू के अंतर्गत यार्ड रिमॉडलिंग सहित अन्य कार्य किए जाने हैं, जिसमें कि यह दोनों कार्य प्रमुखता से किए जाएंगे, जिसकी डेडलाइन दिसंबर 2023 है। परंतु अभी तक कोई भी बड़ी कार्यवाही इसके बारे में धरातल पर नहीं दिखाई दे रही, लेकिन ब्लॉक लेकर यह सभी कार्य किए जाएंगे। और भी जानकारी प्राप्त होती है आप सभी के साथ में साझा की जाएंगी। वीडियो कैसा लगा जरूर बताएं। आप सभी का धन्यवाद।